नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news। Bharatiya Janata party के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda को बड़ी जिम्मेदारी फिर से मिलने वाली है। दर्शकों, उनके अध्यक्ष पद को लेकर गहमा-गहमी तो हुई है, क्योंकि माना जा रहा है कि उनका इस्तीफा हो जाएगा। एक तरफ उनके जो कार्यकाल है वो भी पूरा होता हुआ नजर आ रहा है, इसी महीने में नए साल का आगाज़ भी हो गया है, तो लोग मान रहे हैं कि दरअसल ये सब चीज़ें हो सकता है। बहरहाल आपको क्या लगता है ये हमें बताएं, लेकिन जो खबरें आई हैं वो जरा सुन लीजिए कि अब jp nadda का कद फिर से एक बार बढ़ते, बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। खबरें हैं कि कैबिनेट विस्तार में jp nadda की वापसी हो सकती है। खबरें कल ये थी दर्शकों कि जब से देश के प्रधानमंत्री narendra modi की मां का निधन हुआ है उसके बाद से 2023 में, यानी कि साल का आज पहला दिन है, और अब modi के कैबिनेट विस्तार में फिर से एक बार फिर बदल होगा। कई मंत्रियों का फिर से जो है एक बार डिमोशन होता हुआ नजर आएगा, जैसे हर्षवर्धन, रविशंकर प्रसाद, तमाम लोगों का डिमोशन हुआ। कई लोग, कई ऐसे नेता हैं जिसका प्रमोशन भी हुआ। तो इस बार फिर से माना जा रहा है कि ठीक 2024 के चुनाव से पहले, क्योंकि 24 में चुनाव है, नज़दीकी है, तो इससे पहले, अ, modi के कैबिनेट में विस्तार में फिर बदल होगा, जिसमें jp nadda को एक अहम जिम्मेदारी मिलती हुई नजर आएगी। अब bjp की इस रणनीति से क्या उनको कितना फ़ायदा नुकसान होगा ये तो खैर आने वाले वक्त में पता चलेगा, लेकिन एक सच्चाई है कि jp nadda पे जो भरोसा bjp कर रही थी, जो उम्मीद कर रही थी, जो दाव खेल रहे थे, उस पर वो खरे नहीं उतरे, क्योंकि हिमाचल का चुनाव हारना हार जीत अपनी जगह है, लेकिन jp nadda की, अ, जिम्मेदारी में हारना ये थोड़ा सा उनको चुभ नहीं रहा, जिसकी वजह से उनके इस्तीफे पे बात आ रही। बहरहाल देखते हैं कि किसको किसको मौका मिलता है। देखना पड़ेगा कि jp nadda को किस मंत्री के किस, अ, सेक्टर में दिया जाता है, किस प-, किस, अ, जो है कि, अ, किस प्लेटफॉर्म पे दिया जाता है, ये एक बड़ा सवाल रहेगा। वहीं modi की नई कैबिनेट बनती है तो उसमें भी देखना पड़ेगा कि, अ, जो है दरअसल, अ, कौन है कौन नहीं, ये तमाम, अ, चीज़ों पे लोगों की निगाहें बनी रहेगी। आपको क्या लगता है दर्शकों की आखिर कौन सी अब नई जिम्मेदारी jp nadda जी को मिलने वाली है? आजकल इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहे SPN9news। नमस्कार।